नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rasoi Seema ki में। आज Rasoi Seema ki में कोई रेसिपी नहीं बन रही, आज Rasoi Seema ki में बन रहा है ड्राई फ्रूट्स का पाउडर और इसको अपने बच्चों के खाने में ज़रूर शामिल करें। चलिए तो फिर ड्राई फ्रूट्स देख लेते हैं। ये मैंने चिरौंजी ली है, सौ ग्राम है वजन में लगभग, और मखाना लिए हैं ये पचास ग्राम है, बादाम ली हैं ये भी सौ ग्राम है, और अखरोट लिए हैं मैंने ये भी सौ ग्राम है। पिस्ते लिए हैं मैंने सौ ग्राम, और ये मैंने बगैर नमक के लिए हैं। एक वो नमक वाले आते हैं ना, उनको नहीं लेंगे, ये बगैर नमक वाले ही लेंगे। सौ ग्राम ही मैंने काजू लिए हैं। सारी चीज़ें बराबर लिए हैं, सिर्फ मखाना थोड़ा कम लिए हैं। चलिए तो अब सारी चीज़ों को ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं बादाम को थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी एक से डेढ़ मिनट के करीब। इन सारी चीज़ों को रोस्ट करते समय हम हीट को लो ही रखेंगे, लो फ्लेम पर ही सारी चीज़ों को रोस्ट करेंगे। एक से डेढ़ मिनट करीब हो गए हैं बादाम को रोस्ट होते हुए, तो अब इसमें हम काजू डाल देंगे। तो काजू डालूंगी मैं यहीं पर, और इन्हीं के साथ में हम इसमें अखरोट भी डाल देंगे। अब इन तीनों चीज़ों को साथ में पाँच मिनट करीब रोस्ट कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को हम रोस्ट करके लेते हैं ना, तो एक तो इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है और इसका टेस्ट तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इस पाउडर को आप बच्चों को दूध में, खीर में, हलवे में, जो भी वो खाना पसंद करते हों उसमें दे सकते हैं। मुझे इन सारी चीज़ों को रोस्ट करते हुए पाँच मिनट के करीब हो गए हैं। तो चलिए अब इन्हें हम चेक करेंगे। ये देखिए काजू पर थोड़े से स्पॉट से दिखने लगे हैं, बादाम अखरोट सारी चीज़ें बढ़िया से रोस्ट हो गई हैं। तो अब इन सारी चीज़ों को निकाल लेंगे। अगर आपका बच्चा दुबला पतला है ना, तो उसे ये पाउडर आप ज़रूर पिलाएं, उसका ये वेट गेन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। चलिए तो मैंने इनको निकाल लिया है। अब चिरौंजी और पिस्ते को साथ में रोस्ट कर लेंगे। इस ड्राई फ्रूट्स की खास बात यह है कि इसे आप किसी को भी दे सकते हैं, छोटे से लेके बड़ों तक, छोटे बच्चे से लेके बड़े बच्चों तक, बुजुर्ग तक, घर की औरतें सभी खा सकते हैं, सभी को इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं। चलिए तो फिर इन दोनों चीज़ों को भी मैंने चार से पाँच मिनट रोस्ट कर लिया है और ये दोनों चीज़ें बढ़िया से रोस्ट हो गई हैं, तो इनको भी निकाल लेंगे हम। सारी चीज़ों को एक साथ ही निकालेंगे क्योंकि पाउडर तो हम सारी चीज़ों का एक साथ ही बनाएंगे। चलिए तो अब मखानों को भी रोस्ट करेंगे, तो इन्हें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, तो हमने इनको पाँच पाँच मिनट रोस्ट किया था। मखानों को थोड़ा सा छः से आठ मिनट करेंगे। मखानों को रोस्ट करते हुए मुझे आठ मिनट के करीब हो गए हैं, तो इनको अब हम चेक करेंगे। तो एक मखाना उठाएंगे, हाथ से तोड़ के देखेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से टूट रहा है, तो मखाना बढ़िया से रोस्ट हो गए हैं। बस गैस को बंद कर देंगे और इनको उसी प्लेट में निकाल लेंगे। सारी चीज़ों को बढ़िया से ठंडा होने के लिए बीस से पच्चीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। सारी चीज़ें बढ़िया से ठंडी हो गई हैं। ये देखिए हम इन्हें हाथ से छू रहे हैं तो बढ़िया से छू पा रहे हैं। अब एक मिक्सी जार लेंगे, उसमें ये सारे ड्राई फ्रूट्स डालेंगे और अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं ना तो दो बार में भी पीस सकते हैं।
इनका हम लगातार चलाते हुए पाउडर नहीं बनाएँगे, मिक्सी को रुक रुक कर चलाएँगे, थोड़ा पल्स पर चलाकर पीसेंगे। ये देखिए तो मैंने इसका पाउडर बना लिया है और मिक्सी को पल्स पर चलाकर ही बनाया है मैंने इसका, तो बहुत बढ़िया से पाउडर बना है। अब इस ड्राई फ्रूट्स के पाउडर को हम एक बड़ी प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और इसको भी ठंडा होने देंगे, क्योंकि ये पीसते समय थोड़ा पाउडर भी गर्म हो जाता है। लीजिए तो हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी ड्राई फ्रूट्स का पाउडर बनकर तैयार है। इसे आप पूरे छः महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसको आप एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रखें और बाहर रख रहे हैं तो एक महीने तक, फ्रिज के अंदर इसको छः महीने तक रख सकते हैं। अगर आपको मेरे ड्राई फ्रूट्स की वीडियो अच्छी लगी हो तो पहले आप इसे बनाकर ज़रूर देखें, फिर मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको इसके क्या-क्या फ़ायदे मिले। मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.